Hey guys, this is Neeraj and you're watching Qtricks. Qtricks के YouTube channel Qtricks 2.0 पर आपका स्वागत है और इस चैनल पे हम लोग करते हैं उत्तराखंड के एग्जाम्स की तैयारी। और ये जो पर्टिकुलर सीरीज चल रही है वो चल रही है उत्तराखंड deled प्रवेश परीक्षा 2024 की सीरीज़, यानी आज है उसका डे 51, यानी हाफ सेंचुरी हम पूरी कर चुके हैं, यानी 50 क्लासेस हम पूरी कर चुके हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के। हर रोज़ हम 4 से 5 क्वेश्चंस डेली कर रहे हैं पिछले 50 दिनों से। तो अगर हम 5 क्वेश्चन का एवरेज लेके भी चलें तो अप्रॉक्स 250 क्वेश्चंस अभी तक हमारे हो गए हैं। तो 250 क्वेश्चंस कम नहीं होते हैं और सारे के सारे क्वेश्चंस जो हैं प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चंस हैं। आजकल जो हमारे क्वेश्चन चल रहे हैं वो चल रहे हैं 2018 के क्वेश्चंस। अभी छोटी-छोटी वीडियोस बनाने का मोटिव ये है कि अभी स्ट्रेंथ बहुत कम है क्योंकि 2024 के एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आया है, लेकिन अभी से आपको पढ़ना शुरू कर देना चाहिए क्योंकि जब नोटिफिकेशन आएगा तो पढ़ने वालों की भीड़ भी बढ़ेगी और कंपटीशन भी बढ़ेगा। इस सीरीज से मेरा टारगेट था कि जो आने वाली परीक्षा है जो 24 में होनी है वो गणित में उसमें हम लोग 50 में से 50 स्कोर कर सकें। मेरे बारे में जो लोग नहीं जानते हैं, मैं, मेरा नाम नीरज है और मैं एक्स अनअकैडमी प्लस एजुकेटर रह चुका हूँ और वहाँ पे मैं बैंकिंग वाले स्टूडेंट्स को पढ़ाता था और अभी भी मैं Qtricks लर्निंग ऐप से बैंकिंग के स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ। और फिलहाल हम लोगों ने Qtricks पे उत्तराखंड के लिए भी शुरुआत करी है, तो उत्तराखंड में हम यूट्यूब पे ही फ्री ऑफ कॉस्ट जो है बिल्कुल 100% एजुकेशन दे रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। अगर आज की क्लास अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियोज़ अगर अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास आज के पहले क्वेश्चन के साथ। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है हमारा वो क्या है देखते हैं। तो जो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है वो है, एक वस्तु का लागत मूल्य उसके विक्रय मूल्य का 40% है, तदनुसार उसका विक्रय मूल्य उसके लागत मूल्य के कितने प्रतिशत है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, देखिएगा ध्यान से। लागत मूल्य का मतलब यहाँ पे क्रय मूल्य से है, ठीक है, या कोई एक मैन्युफैक्चरर है जो उसको बना रहा है वो उसको हम लागत मूल्य ले सकते हैं, ठीक है। तो मतलब कोई चीज़ बनाने में जो आ, आ, पैसा लगा उसको हम लागत मूल्य कहते हैं। फिर हमने जैसे कोई तो होता है ना, कोई सामान हमने बनाया फिर उसको हमने बेचा, कुछ ऐसी कंडीशन है। अब आपको पता है कि हम हमेशा कॉस्ट प्राइस को 100% लेते हैं। नॉर्मल कंडीशन में हम हमेशा कॉस्ट प्राइस को 100% ही लेंगे, लेकिन कई कंडीशंस ऐसी भी आ सकती हैं जहाँ पे हमें उसको चेंज भी करना पड़े। जैसे आपके सामने यहाँ पे कंडीशन आई है, क्या कंडीशन है? एक वस्तु का लागत मूल्य उसके विक्रय मूल्य का 40% है, यानी हमारे पास दो चीज़ है, एक है सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य, ठीक है, और एक लागत मूल्य यानी रॉ मटेरियल का प्राइस, रॉ प्राइस कह सकते हैं इसको हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पे जो विक्रय मूल्य का 40% क्या है, लागत मूल्य है। तो बेसिकली हम यहाँ पे मानेंगे कि अगर सेलिंग प्राइस 100 रुपये है अगर सेलिंग प्राइस हंड्रेड रुपीज़ है या हंड्रेड है या हंड्रेड परसेंट भी आप यहाँ पे ले सकते हो, तो जो लागत मूल्य है यानी जो रॉ रॉ प्राइस है वो कितना है, इस हंड्रेड का चालीस प्रतिशत है यानी फोर्टी है। हंड्रेड का हंड्रेड से फोर्टी डायरेक्टली कैसे आया, ये मैं कई बार बता चुका हूँ। Hundred into forty upon hundred हम करेंगे, हंड्रेड से हंड्रेड कट जाएगा तो ये फोर्टी आ गया, यानी सेलिंग प्राइस हमने हंड्रेड एज्यूम कर लिया और जो रॉ प्राइस हो गया वो फोर्टी रुपीज़ हो गया। अब आपसे पूछा गया है कि उसका विक्रय मूल्य उसके लागत मूल्य के कितना प्रतिशत है। तो बेसिकली हमें इंग्लिश वालों के लिए भी सुन लीजिए आप, आपको क्या निकालना है कि hundred is how much percent of forty, है ना, यानी selling price is how much percent of raw price. बहुत आसान सा क्वेश्चन है कि सौ जो है चालीस का कितने प्रतिशत है, तो इसको कैसे करना है देखो, जिनको दिक्कत होती है वैसे समझना, मैं पूरा लिख के बता रहा हूँ सेंटेंस। हंड्रेड चालीस का कितना प्रतिशत है, चालीस का कितना प्रतिशत है, हंड्रेड चालीस का कितना प्रतिशत है। तो इसके लिए अब क्या करना है, सिंपल कि हंड्रेड जो है चालीस का कितना प्रतिशत, हम मान लेते हैं कि हंड्रेड चालीस का एक्स प्रतिशत है, इसका मतलब चालीस गुणा एक्स बट्टा सौ बराबर सौ, ये हो गया। तो एक्स को यहाँ रहने देंगे, बाकी चीज़ों को इधर लेके जाएंगे, तो एक्स बराबर हो जाएगा सौ, ये चालीस नीचे, और यहाँ पे भी आपका हंड्रेड हो जाएगा। जीरो से जीरो कट कर देंगे, चार से ये कटेगा पच्चीस बार, तो x की वैल्यू आ जाएगी आपकी टू फिफ्टी, यानी टू फिफ्टी परसेंट आपका आंसर होगा। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा यहाँ से पे आपसे पूछा गया था कि सौ चालीस का कितना प्रतिशत है। कई बार क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि सौ चालीस से यानी सेलिंग प्राइस रॉ प्राइस से कितना प्रतिशत ज़्यादा है, तो कितना प्रतिशत, कितना प्रतिशत ज़्यादा, कितना प्रतिशत कम में हम क्या करते हैं, वो एक अलग तरीका है, ये एक अलग तरीका है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। मैं आज जो पहली बार क्लास में आए हैं मैं उनसे रिकमेंड करूंगा कि नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Playlist मिल जाएगी, वहाँ पे सारे टॉपिक्स मैंने बहुत डीप में पढ़ा रखे हैं, बिल्कुल बेसिक से percentage, profit loss, ratio proportion, time and work, सारे टॉपिक जो आपके एग्जाम में आने वाले टॉपिक्स हैं वो सारे आपको मैंने पढ़ा रखे हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का दूसरा क्वेश्चन। तो आज का जो दूसरा क्वेश्चन हमारा है वो है पचास संख्याओं का औसत तीस आया है, बाद में पता चला कि दो संख्याएं गलती से अट्ठाईस तथा इकतीस की बजाय बयासी तथा तेरह लिख दी गई थी, तदनुसार सही औसत कितना है। अब अगर इस क्वेश्चन को मैं बैंकिंग के स्टूडेंट्स को पढ़ाने जाऊंगा तो एक लाइन में आंसर आ जाएगा, लेकिन मैं यहाँ पे ये मान के चल रहा हूँ कि जो मेरे स्टूडेंट्स हैं, जो आप लोग अभी पढ़ रहे हैं, आप लोग, कई लोग जो है आर्ट्स बैकग्राउंड के हो सकते हैं, कई लोग कॉमर्स बैकग्राउंड के हो सकते हैं, और मैथ्स बैकग्राउंड वालों की भी ये वाली मैथ स्ट्रांग हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो हम बिल्कुल बेसिक से पढ़ेंगे, जहाँ पे शॉर्टकट की जरूरत होगी वहाँ पे शॉर्टकट, और जहाँ पे देखो किसी भी चीज़ का मैं मैं जो कहता हूँ ना आपसे कि आप 2023 में जी रहे हो तो आप नए तरीके से करो, बिल्कुल हमें क्वेश्चन को नए तरीके से करना है, लेकिन हमें बेसिक्स को नहीं भूलना है। ठीक है, तो औसत के लिए भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एवरेज के भी टॉपिक हैं, वहाँ पे दो चार वीडियोस हैं, उनको जाके देखो, औसत आप चुटकियों में सीख जाओगे। तो क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है कि पचास संख्याओं का औसत तीस आया है, the average of fifty numbers is thirty.
बाद में पता चला कि दो संख्याएं गलती से 28 तथा 31 की बजाय बयासी तथा 13 लिख दी गई थी। तदनुसार सही औसत कितना है। अब इस क्वेश्चन को करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। तो जैसा मैंने पहले बताया कि हम बेसिक से करेंगे, तो देखते हैं कैसे करना है। देखो, 50 संख्याओं का औसत, तो 50 संख्याओं का औसत सबसे पहले कैसे निकाला होगा? 50 संख्याओं का जो औसत निकाला होगा वो कैसे निकाला होगा? उन 50 संख्याओं को जोड़ा होगा, यानी पहले 50 संख्याओं का योग आया होगा, यानी सम ऑफ 50 आया होगा, ठीक है, सम ऑफ 50 आया होगा। इसको मैं ऐसे नहीं लिखता हूँ, ठीक है, रुको, देखो समझना बहुत ध्यान से, आपको समझाने के लिए देखो मैं किस कंडीशन तक जा रहा हूँ समझाने के लिए। 50 संख्याओं का औसत कैसे आया होगा? पहले 50 संख्याओं को हमने जोड़ा होगा, जैसे मान लो ये पहली संख्या है, ये दूसरी संख्या है, ऐसे करते करते हमने 50 तक जोड़ा। तो 50 में जो अंतिम दो संख्याएं हैं वो क्या था कि बाद में पता चला कि दो संख्याएं 28 और 31 की बजाय इतनी लिख दी गई है ना, इतनी लिख दी गई, यानी जो मान लेते हैं जो फोर्टी नाइन्थ नंबर है वो 82 है और जो उसके बाद वाला नंबर है वो 13 है, और ये 47 नंबर ये हो गया, उसकी वैल्यू हमको नहीं पता, ठीक है। पहला नंबर प्लस दूसरा नंबर प्लस तीसरा नंबर प्लस चौथा नंबर डैश ऐसे पांचवा छठा ऐसे करते करते forty seventh number, forty eighth number और फिफ्टी एथ नंबर, इसकी वैल्यू हमें दे रखी है कि भाई 82 और 13 है, ठीक है। इन सबको जोड़ने के बाद इसको हमने 50 से डिवाइड किया होगा, 50 से डिवाइड करने के बाद हमारा एवरेज आया होगा और वो आया है 30, यानी कि पहली संख्या प्लस दूसरी संख्या प्लस तीसरी संख्या और ऐसे करते करते फोर्टी सेवन संख्या, फिर फोर्टी एट्थ नंबर और फिर फोर्टी नाइन्थ नंबर और फिर तो यहाँ पे 48 होना चाहिए था, सॉरी 48 होना चाहिए था, 82 और फिर 30, यानी फोर्टी नाइन्थ नंबर और फिफ्टी एथ नंबर का सम कितना होगा, एडिशन कितना होगा, 30 गुणा 50 होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो पाँच तीन पंद्रह, यानी 1500 हो गया इसका सम। अब हमने क्या देखा कि इस 82 की जगह एक्चुअली 28 आना चाहिए था और इस 13 की जगह एक्चुअली क्या आना चाहिए था, हमारा 31 आना चाहिए था। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, इस सम को हमको बैलेंस करना पड़ेगा, जो ये सम आया हुआ है इसको हमें बैलेंस करना पड़ेगा। तो चलिए बैलेंस करते हैं इसको। तो ये हो गया 1500 टोटल सम ऑफ 50 नंबर्स, लेकिन इसमें थोड़ा सा बैलेंस करना है। क्या बैलेंस करना है, सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इसको एडिशनल जोड़ देते हैं। हमने 28 जोड़ दिया और हमने 31 जोड़ दिया, ठीक है, इतना जोड़ दिया। अब ये एक्स्ट्रा हो गया, जो सही है वो सही इतना आ गया है ना, जो सही है हमारा करेक्ट है वो करेक्ट इतना आ गया, लेकिन इसमें एडिशनल कितना है, इसमें एडिशनल है आपका 82 और 13 अब एडिशनल है, इतना अतिरिक्त जुड़ा हुआ है ना, इतना एक्स्ट्रा जुड़ा हुआ है, तो इसको माइनस कर देंगे, इसको माइनस करेंगे, माइनस एटी टू माइनस का 13, तो इसको जोड़ लेते हैं तो ये हो जाएगा आपका 8 और एक 9 यानी 9 और 3 और 2 5, यहाँ पे 5, तो ये हो जाएगा 1559 माइनस 3 और 2 5 और 8 और 1 9, 95। तो 1559 में से 95 अब माइनस कर देंगे हम, तो जो नया हमारा सम आ जाएगा वो आ जाएगा 4 और नौ छः पंद्रह, one five six one four six four जो है हमारा नया सम आ जाएगा। समझ में आया? दोबारा समझ लो। यहाँ पे हमारा वन से लेके फिफ्टी तक का जो सम आया, जो योग आया नंबरों का, वो पंद्रह सौ आया। लेकिन हमें ये पता चला कि उसमें एट्टी टू प्लस थर्टीन था, तो हमने क्या किया कि भाई एट्टी टू की जगह ट्वेंटी एट है, फिर थर्टी वन है, तो हमने क्या किया फिफ्टीन हंड्रेड हमारा एडिशन आया, उसमें ऑलरेडी एट्टी टू और थर्टीन इंक्लूडेड है, तो हमने उसमें से पहले एट्टी टू और थर्टीन रिमूव कर दिया। ये रिमूव कराया मैंने, बाद में कराया, पहले भी कर सकते थे, इतना रिमूव कर दिया और उसकी जगह पे मैंने ट्वेंटी एट और थर्टी वन जोड़ दिया। ठीक है, इतना सिंपल सा काम था। ठीक, तो जोड़ा तो वन फोर सिक्स फोर नया सम आ गया। अब आपको एवरेज निकालना है तो वन फोर सिक्स फोर, क्योंकि पचास संख्या है तो पचास से आप डिवाइड करोगे इसको। ठीक है, तो पचास से डिवाइड करना भी आसान है, फाइव से पहले डिवाइड कर लेते हैं तो ये हो जाएगा आपका फाइव टू ज़ा, देखो एक ही है ऑप्शन टू वाला, ट्वेंटी नाइन पॉइंट, बाकी सब थ्री है, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन है ना, थ्री वाले हैं देखो, तो इसका आंसर twenty nine point two eight होगा, आगे करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आंसर होगा। होपफुली आपको समझ में आया होगा इजीली, कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो हमारा आज का अगला क्वेश्चन है वो है, एक तांबे का तार मोड़कर वर्गाकार बनाया जाता है, उसका क्षेत्रफल इक्यासी सेंटीमीटर स्क्वायर है। यदि उसी तार को मोड़कर एक अर्धवृत्त बनाया जाए तो उसे अर्धवृत्त की त्रिज्या, उस अर्धवृत्त की त्रिज्या कितने सेंटीमीटर होगी? पाई का मान आपको बाईस बट्टे सात रखना है। बहुत ध्यान से समझना है। हमारे पास तीन चीजें हैं, एक तांबे का तार है, ठीक है, और एक वर्ग है, एक स्क्वायर है, एक स्क्वायर है, ठीक है, और उसी तार को मोड़कर एक अर्ध अर्धवृत्त बनाया गया। अर्धवृत्त समझते हैं ना आप, ये हो गया अर्धवृत्त। तो तीन चीजें हैं हमारे पास, एक तार है, इसी तार को मोड़कर एक स्क्वायर बनाया गया है, और इसी तार को मोड़कर एक, मैं काम करता हूँ क्योंकि मुझे कुछ और समझाना पड़ेगा तो मैं इसको अलग से थोड़ा सा बड़ा बड़ा बना देता हूँ। ये हमारा तार हो गया, इसी तार से हमने बनाया एक स्क्वायर, और इसी तार से फिर हमने बनाया, ओके थोड़ा सा वेट करिए, एक अर्धवृत्त। ठीक है, चलो क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि तांबे का तार मोड़कर वर्गाकार बनाया जाता है, उसका क्षेत्रफल इक्यासी सेंटीमीटर स्क्वायर है। ये जो ये जो है आपका स्क्वायर है, ये जो आपका वर्ग है, इसका क्षेत्रफल है इक्यासी, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर, सेंटीमीटर में है। ठीक हो गया। अब आपको क्या बताना है कि इसी तार को मोड़कर अगर अर्धवृत्त बनाया जाए तो उस अर्धवृत्त की त्रिज्या क्या होगी। तो अब बहुत ध्यान से समझिएगा, ये आपका यहाँ पे सारा जो खेल है वो पेरीमीटर का है। पेरीमीटर का मतलब क्या है कि जो आपकी ये साइड है, क्योंकि ये तार है, इस तार की यहाँ से लेके यहाँ तक की जो दूरी होगी वही दूरी यहाँ से लेके ये ये पूरी होगी, मतलब इसका जो पेरीमीटर होगा वही इस तार की लेंथ होगी, और इसका जो पेरीमीटर होगा यानी जो इस तार की लेंथ होगी वही यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी होगी, होगी नहीं होगी। तो सबसे पहले तो हम इसकी तार की लंबाई निकाल लेते हैं। तो तार की लंबाई निकालने के लिए, क्योंकि इक्यासी है तो एक वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है यानी एरिया ऑफ स्क्वायर होता है वो होता है साइड इंटू साइड, यानी किसी एक नंबर को दो बार मल्टीप्लाई किया होगा तब इक्यासी आया होगा, यानी नाइन नाइन से इक्यासी, यानी इसकी साइड हो गई नाइन, ये भी नाइन, ये भी नाइन, ये भी नाइन, ये भी नाइन, तभी तो नाइन नाइन से इक्यासी आया होगा। तो ये नाइन है, तो नौ चौको छत्तीस।
यानी इस तार की जो लंबाई है वो है 36 सेंटीमीटर। कितनी है? 36 सेंटीमीटर इस तार की लंबाई हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे ना अर्धवृत्त बनाया गया है, तो इस अर्धवृत्त जो बनाया गया है उस अर्धवृत्त की त्रिज्या आपको निकालनी है, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी आपको निकालनी है, ठीक है। पाई का मान आपको बाईस बट्टे सात लेना है। अब यहाँ पे एक जो एक जो सर्कल होता है, यानी जो पूर्ण वृत्त होता है, उसका जो आपका रेडियस होता, सरकमफेरेंस होता है, यानी पेरीमीटर होता है, जो ये लंबाई है वो होता है कितना, टू पाई आर, ठीक है। लेकिन क्योंकि ये आधा है, आधा सर्किल है, तो टू पाई आर बट्टा दो कर देंगे, यानी दो से दो कट गया, ठीक है। यानी इसका जो आपका सरकमफेरेंस होगा वो होगा पाई आर. तो पाई आर सरकमफेरेंस, और सरकमफेरेंस की वैल्यू कितनी है, थर्टी सिक्स, छत्तीस, ठीक है, छत्तीस तो है, तो छत्तीस हो गया। अब ये थर्टी सिक्स हो गया, लेकिन यहाँ पे आपको एक चीज समझनी पड़ेगी कि जब एक सर्किल ये होता है पूरा, तो यहाँ से लेके यहाँ तक का होता है, लेकिन इसमें तो ये भी इंक्लूडेड है, यानी जो ये छत्तीस है, ये छत्तीस तो पूरा है, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा है, लेकिन पाई आर कितना है, पाई आर केवल यहाँ से लेके यहाँ तक है। तो इसका मतलब ये जो थर्टी सिक्स है ये पाई आर की वैल्यू नहीं है। क्यों नहीं है, आपको समझ में आया क्यों नहीं है? क्योंकि जो सर्किल होता है उस सर्किल में जो टू पाई आर वैल्यू होती है वो यहाँ से लेके यहाँ तक होती है, लेकिन इसमें जो पाई आर होगा यहाँ से लेके यहाँ तक होगा, तो इसमें हमें इतना भी जोड़ना पड़ेगा, यानी pi r, pi r plus two r, two r क्यों जोड़ा हमने, ये एक आर ये दूसरा आर, ठीक है। तो टू आर की वैल्यू हो जाएगी थर्टी सिक्स। अब इसको सॉल्व कर देंगे तो यहाँ पे pi r plus two r है, तो यहाँ पे हम आर कॉमन ले लेते हैं, तो आर कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा pi plus two is equal to thirty six, तो आर की वैल्यू हो जाएगी thirty six upon pi plus two, यानी बाईस बट्टा सात प्लस दो, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका थर्टी सिक्स डिवाइडेड बाई सात दूनी चौदह, तो ये हो जाएगा आपका twenty two plus fourteen into seven, आप यहाँ कर दो सीधे सीधे, ठीक है। और ये हो जाएगा थर्टी सिक्स इंटू सेवन, चार और दो छः, दो और एक तीन, ठीक है। तो छत्तीस से छत्तीस कट गया, आंसर आ गया आपका सेवन, ठीक है। तो रेडियस कितनी आ गई हमारी, सेवन आ गई, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर होगा। होपफुली क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है, क्लियर है ना। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो हमारा आज का अगला क्वेश्चन है वो है, एक छात्र अपने विद्यालय दो सही एक बट्टा दो किलोमीटर प्रति घंटा की गति से जाने पर छह मिनट देरी से पहुंचता है। यदि वह तीन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चले तो वह दस मिनट पहले पहुंच जाता है, ठीक है। तदनुसार उस छात्र के घर तथा विद्यालय के बीच की दूरी कितने किलोमीटर है। एक छात्र अपने दो सही एक बट्टा दो किलोमीटर प्रति घंटा, इंग्लिश वाले सुन लीजिए, student can go his school if he go with the speed of 2.5 kilometer per hour, he gets 5 minutes 6 minutes late, and if he keeps his speed 3 kilometer per hour then he reaches 10 minutes before. Then what is the distance between the house and school? देखो ये क्वेश्चन कल भी एक आया था, अगर आपने ध्यान दिया हो तो मैंने वहां पे बताया भी था कि स्कूल वाले क्वेश्चंस भी होते हैं जो एग्जाम में आते हैं।
तो देखो अब दो कंडीशन है यहाँ पे, ठीक है, बहुत ध्यान से देखिएगा। ये है आपका स्कूल और ये है आपका घर। जो दूरी है वो तो सेम है, लेकिन डेटा हमें अलग अलग दिया हुआ है। ये Speed Time Distance के क्वेश्चंस हैं। अगर आपको Speed Time Distance बेसिक से पढ़ना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां पे जाके आप पढ़ सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे ध्यान दीजिए, ठीक है। तो ये दूरी हो गई। अब सबसे पहले हम यहाँ पे दो, दो चीजें हैं। देखो सबसे पहले जब उसकी स्पीड थी आपकी स्पीड वन, स्पीड वन कितनी है, ढाई kilometre, two point five kilometre per hour, ठीक है। स्पीड टू कितनी है, स्पीड टू है थ्री किलोमीटर पर आवर, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, जो डिस्टेंस है दोनों केस में डिस्टेंस सेम होगी, लेकिन जो टाइम है ना हमारा, जो टाइम है इसमें वो छः मिनट देरी से पहुंचता है और इसमें वो दस मिनट पहले पहुंच जाता है, है ना, दस मिनट पहले पहुंच जाता है। मतलब अगर हम ध्यान से देखें तो दोनों ही टाइम का जो अंतर है वो सोलह मिनट का होगा। अगर वो ढाई किलोमीटर प्रति स्पीड से चल रहा है तो छह मिनट देरी से पहुंचा और वहां वो दस मिनट पहले पहुंच गया, यानी दोनों ही टाइम का अंतर। अगर मैं बोलूं कि इसको यहाँ पे टी वन टाइम लग रहा है और इसको टी टू टाइम लग रहा है, तो मैं कह सकता हूं कि इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो कितना होगा, सोलह मिनट का डिफरेंस होगा। इतना क्लियर है सभी को? इतना समझ में आया ना? इसको मैं रेस कर रहा हूँ कि जगह मेरे पास थोड़ा सा कम है, दोबारा समझिएगा। टी वन टी टू का जो डिफरेंस है वो कितना होगा, सोलह मिनट का होगा, क्योंकि छह मिनट पहले और छह मिनट बाद। यानी एस वन है हमारे पास two point five kilometre, S two है हमारे पास थ्री किलोमीटर पर आवर, और डिस्टेंस हमारी डी ही रहेगी क्योंकि दोनों साइड में डिस्टेंस, दोनों तरफ से डिस्टेंस तो सेम है। और T one minus T two या T two minus T one जो भी आप करना चाहो, तो यहाँ पे T one minus T two जो होगा आपका वो होगा सोलह मिनट, ठीक है। तो अब क्योंकि ये मिनट है तो अब मिनट को हम लोग क्या करेंगे, घंटे में कन्वर्ट कर देंगे। देखो T one minus T two is equal to sixteen minute. Minute को घंटे में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइड बाई सिक्सटी कर देते हैं, इसको ऐसे रहने देंगे। अब टी वन क्या हो जाएगा, टी वन आपका हो जाएगा S one upon D one, है ना, क्योंकि एस इक्वल्स टू क्या होता है, D upon speed equals to distance upon time, यानी टाइम इज इक्वल्स टू होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है। तो टी वन हो जाएगा आपका डी अपॉन एस वन, यानी एस वन कितना है two point five, minus T two हो जाएगा आपका डी अपॉन एस टू यानी थ्री इज इक्वल्स टू, इसको आप टू से काट दीजिए, ठीक है, फोर से काट दो, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और पंद्रह चक्को साठ, ठीक है। अब ये हो जाएगा आपका three D minus two point five D upon, ये हो जाएगा आपका two point five into three, L C M हो गया two point five into three ले लिया हमने पूरा पूरा, ये हो जाएगा फोर अपॉन फिफ्टीन। तो थ्री माइनस टू पॉइंट फाइव कितना होगा, पॉइंट फाइव डी, तो point five D is equal to हो जाएगा आपका four upon fifteen into two point five into three.
ठीक है, तो डी की वैल्यू आपकी हो जाएगी four upon fifteen into two point five into three upon point का फाइव यहाँ आ जाएगा, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल, या बेसिकली ये पूरा पांच बार कट गया, पाँच तिया पंद्रह, तीन से तीन कट गया, यानी डी इज इक्वल्स टू आ गया चार किलोमीटर। अगर इस क्वेश्चन को समझने में किसी को परेशानी हुई है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके Speed Time Distance को पढ़िए, क्योंकि ये बहुत एडवांस लेवल का क्वेश्चन है। पहले आपको बेसिक को पढ़ना पड़ेगा अच्छे से, तो जाके एक बार बेसिक को पहले पढ़ लीजिएगा टाइम निकाल के। ये तो दस दस मिनट की क्लास होती है रोज, दस पंद्रह मिनट की, उसके अलावा बेसिक्स को पढ़ना अभी से शुरू कर दीजिए। तो होपफुली ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो हमारा आज का अगला क्वेश्चन है वो एक थैली में पांच काली और सात सफेद गेंदें हैं। प्रायिकता का क्वेश्चन है, प्रोबेबिलिटी का। एक थैली में पांच काली और सात सफेद गेंद हैं, इसमें से एक गेंद उठाई जाती है और फिर से रख दी जाती है, पुनः एक गेंद उठाई जाती है, तब एक से सफेद और दूसरी से काला होने की प्रायिकता क्या है। ठीक है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, देखो ध्यान से। एक आ, आ, थैले में पांच काली और सात सफेद गेंदें, यानी टोटल हमारे पास आउटकम कितने हो गए, टोटल आउटकम हो गए बारह। ठीक है, टोटल आउटकम हो गए five plus seven twelve total outcome हो गए। तो पांच काली है और सात सफेद है, तो ब्लैक आने की प्रोबेबिलिटी क्या है हमारे पास, ब्लैक आने की प्रोबेबिलिटी है फाइव अपॉन ट्वेल्व। ठीक है, और व्हाइट आने की प्रोबेबिलिटी क्या है हमारे पास, सेवन अपॉन ट्वेल्व। अब हमसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, अगर एक पुनः एक गेंद उठाई जाती है तब एक से एक के सफेद और दूसरे के काला, मतलब ऑल्टरनेट है ना, तो इसको इसको कहते हैं इंटरसेक्शन, यानी ए, इसकी वैल्यू आप ए मान लो, ये ए हो गया, ये बी हो गया, यानी ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू जो होती है वो होती है आपकी ये इंटू दिस इंटू दिस, यानी पहला आउटकम इंटू दूसरा आउटकम। ये तो बोला कि या तो काला या तो सफेद, जहां पे या वाली कंडीशन आएगी वहां पे हो गया। ठीक है, तो ये हो जाएगा सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव और बारह गुणा बारह एक सौ चवालीस, यानी thirty five upon one forty four. इसमें ऑप्शन नहीं है क्या? यही हमारा सही आंसर है, इसमें कहीं पे मिसप्रिंटेड है, ये थर्टी सिक्स नहीं होगा, थर्टी फाइव होगा यहाँ पे। ठीक है, thirty five upon one forty four ही हमारा आंसर होगा। ठीक, गॉट इट। तो उम्मीद करता हूँ कि ये क्लास आपको अच्छी लगी होगी। अगर क्लास अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तैयारी अभी से शुरू कर दीजिए and please I request you to share these videos to your friends and to your circles. Thank you so much for watching. Bye bye, take care, see you tomorrow.